नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ अदिति शर्मा। स्वागत है आप सभी का Film Window में। हाजिर हूँ आप सभी के लिए कुछ लेटेस्ट अपडेट्स लेकर, लेकिन उससे पहले इंस्टाग्राम पर मौजूद हूँ अदिति पीयू के नाम से, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो भाई उमर रियाज के Profession पर बार बार बात आती है। ये ऐसा एक बार नहीं हुआ है जब उनको आ, उनके Profession पर कुछ कहा गया है, उनको ये कहा गया है कि आप आसिम को फॉलो कर रहे हो। ये चीजें बार बार होती आई हैं। अब बहुत टाइम से लोग भी इग्नोर कर रहे हैं इन चीजों को कि चलो जाने दो, है ना, अब सुधरेंगे, अब सुधरेंगे। लेकिन नहीं, Salman खान हर वीकेंड का वार पर ये तो जरूर ही कहते हैं, ऐसा डॉक्टर नहीं देखा, ऐसा डॉक्टर नहीं देखा, आसिम को फॉलो कर रहे हो, ये वो सो। तो मतलब ऐसी चीजें कहना कहाँ तक सही है, कहाँ तक गलत है, हम अगर मैं बताऊं तो ये जो है बड़ा ही गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर आप उनको जो है डॉक्टर डॉक्टर कहकर बुला रहे हो तो बाकी सबको एक्टर एक्टर, सिंगर सिंगर, जो जिसका Profession है उसी से बुलाओ ना, नाम लेने की तो जरूरत ही नहीं है। डॉक्टर साहब, एक्टर साहब, सिंगर साहब, है ना, ऐसे ही बुला सकते हैं हम उनको, नाम क्यों लेना है, नाम लेने की क्या जरूरत है। तो अब ऐसे ही कुछ भड़की हैं बिग बॉस की Ex Contestant कलर्स पर भी, Salman खान पर भी इतना तक कह दिया है कि भाई जलन है बहुत ज्यादा तुम लोगों को। और वो Ex Contestant है नेहा भसीन। जी हाँ, नेहा भसीन एक दो ट्वीट में तो थमती नहीं, आप सभी को पता है, वो अपनी पूरी बात रखकर कम से कम चार पांच ट्वीट तो करती ही हैं। उन्होंने सबसे पहले लिखा कि Salman ने उमर को कहा कि आप आसिम को जो है वो फॉलो कर रहे हो। अगर हम इसको पॉजिटिवली ले मतलब, तो इसका मतलब ये हुआ कि फिर वो टॉप टू में है, है ना। उसके बाद उन्होंने लिखा कि Salman खान हमेशा Profession को बीच में क्यों लेकर आते हैं, ये तो रियलिटी शो है, एक शो है दूसरा करेगा, तो मतलब तो क्या हो गया अगर एक रियलिटी शो से बंदा दूसरे रियलिटी शो में जा रहा है, वायलेंट डॉक्टर हो, सो जेलस। उसके बाद यहाँ पर भी नहीं थमी है। उसके बाद उन्होंने लिखा है Salman Khan can't stop Umar's fan from supporting Umar Riaz, Umar fandom will definitely support till winning the trophy, roar like Sher Umar, जो उनके लिए ट्रेंड चल रहा था। उसके बाद उन्होंने uh, लिखा है कि as per your point of view violent doctor remark on Umar Riaz of Salman Khan, right या रॉन्ग, उन्होंने लोगों से पूछा है। उसके बाद उन्होंने लिखा है why Colors TV so jealous with Umar Riaz Profession, if a doctor joins among the actors and doing well, so what's their problem to underestimate him every weekend का वार पे। Actually doctor making the show worthy to watch. जी हाँ, तो बड़ी बड़ी बातें जो है नेहा भसीन ने लिखी हैं। अब आपको क्या है इस बारे में कहना, उमर रियाज के साथ गलत हो रहा है या सही, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ।